हेलो दोस्तों आज हम ये केक बनाने वाले हैं इस टेप केक में और थोड़ा अलग डिजाइन है फॉंडेंट का भी काम है जो कि मैंने पहले कर चुका हूं वो भी वीडियो में एट करके बताऊंगा आप सबको कि मैंने ये केक पूरा कैसे बनाया बने रहे हैं मेरे वीडियो में पूरा को मैंने पहले लेरिंग करके रख लिया था और फ्लेवर की की बात करें तो वाइट फॉरस फ्लेवर है एड में ये प्लाइट फिनिसिंग कर रहा हूं क्यूंकि बनाते time केक का करम से उपर ना आ जाए इसके लिए जैसा कि मैंने बताया कि कभी भी कोई केक बनाओगे तो हमेशा लाइट क्रीम से हलका फिनिसिंग कर लेना ताकि जो करम से है ना वो केक के उपर आपका ना आ जाए इसके लिए क्योंकि बहुत बार ये हुआ होगा सब के साथ बनाते टाइम केक का करम से उपर आ जाते केक फिनिसिंग करने के टाइम में इसलिए मैं ये बात बता रहा हूँ आप सबको जरा ध्यान रखना कभी भी लाइट फिनिसिंग करके केक को फिनिसिंग करना क्यूंकि उसमें केक के साइड में क्रीम लगाने के लिए एक लाइनिंग से आपको आइडिया हो जाएगा कि कितना क्रीम लगेगा केक में तो आप यूज कर सकते हो पाइपिंग बैग का मैं यूज करता हूँ कभी कभी आप सब देखे होंगे मेरे सोट सी वीडियो में काफी हल्प हो जाती है मुझे पाइपिंग बैग की मदद से आप लोग भी चाहो तो यूज कर सकते हैं अगर आपके पास पाइपिंग बैग है तो केक तो हमने फिनिसिंग कर दिया है अब इनका टोपर बनाते और दिखाते आप सबको कि मैंने कैसे टोपर बनाया है इनका फिनिसिंग किया अब इनके बाद मैं फिनिसिंग का काम कर रहा हूँ जहां तक कि मैंने वीडियो पहले बनाया था मैंने केक बनाने से पहले फिनिस काम कर लेना जो भी आपको बनाना रहा उन्के बाद नदेडियों करते हो जैसे कि मैं हर वीडियो में करता हूं है और आज मुझे केक का order मिला engagement केक का इसमें दो चीज बनाना है एक लड़का का coat रहता है न जैसा उस तरीके का बनाना है और दूसरा लड़की का frog बनाना है और सारे चीज में head work कर रहा हूं जो कि आप सब देख रहे हो वीडियो में पहले मैंने engagement का box बनाया छोटा सा बनाया हो engagement का box ये सब सारे टोपर में केक के ऊपर में decoration करने वाला हूं इसके लिए मैं छोटा छोटा ही बना रहा हूं ताकि ज़्यादा बड़ा ना हो इसके लिए मैं छोटा छोटा ही बना रहा हूं केक के ऊपर लगाने के लिए and आप सब कभी एक question था कि भई आप fondant को खा सकते हो की नहीं हाँ जी बिलकुल खा सकते हो और आप सबने ये भी बात पूछा था कि भई आप fondant को कैसे बनाते हो तो जी मैं बताना चाहता हूं मैं खुद readymate fondant यूज़ करता हूं आप सब भी चाहो तो मंगा सकते हो ReadyMate में क्योंकि ReadyMate में आज के दिन में बहुत ही अच्छा अच्छा Fondant मिलता है आप कोई भी company का ले सकते हो बहुत सारा company है जो Fondant अच्छे अच्छे बनाते हैं मैं नाम तो नहीं बताऊंगा आप Google में सर्च करके देख सकते हो आप Google में सर्च करके देख सकते हो कि कौन सा Fondant ज़्यादा best रहता है केक के लिए आप वो Fondant यूज कर सकते हो आज कल तो सब को मालूम है कि कौन सा Fondant ज़्यादा यूज करते है वैसे Vision Company का Fondant आज कल सबसे ज़्यादा यूज होता है तो आप एक बार खरिद के यूज करके देख सकते हो अगर आपको अच्छा लगा Vision Company का Fondant तो आप यूज कर सकते हो वही Fondant Almost मेरा Fondant का सारे work हो गया है पहले मैंने देखा आप सबने ring box बनाया उनके बाद फिर जो calendar रहता है वो भी बना लिया और फिर frog बनाया और ladies का admin का जो blazer का dress रहता है वो भी बना लिया मैं आप सब एक चीज गोर किया होगा सारा चीज मैंने handwork किया है याँ पे जो कुछ भी बनाया सब handwork किया है मैंने क्यूंकि आप सब सोचते होंगे कि जो bakery में काम करता है उसके पास tools वगरा रहता है ऐसा नहीं है कहीं कहीं पर रहता है बट मैं जादातर handwork कहीं करता हूँ केक के लिए कुछ भी बनाना रहा तो बाकि आप सब जरूर बताना ये handwork मेरा fondant का काम कैसा रहा तो चलिए अब आगे हम केक को decoration करके बताते हैं कि कैसा रहेगा ये cake decoration करने के बाद तो सबसे पहले मैंने जो cake finishing किया था वो लेंगे और उसके उपर जो मैंने fondant का सारे टोपर बनाया था उसे एक एक करके cake के उपर decoration करेंगे तो सबसे पहले cake के उपर हम ring box को रखेंगे उनके बाद जो भी थाट उपर धेरे धेरे एक एक करके सारे चीज को रखे cake को ready कर देंगे और गायज आप सबको आज पता है मेरा तब्यद खराब है फिर भी मैं आज वीडियो बना रहा हूं आप सबके लिए और तावर जब मैं वीडियो रिकॉड कर रहा था वोईस ओवर तब तो मुझे और प्रोब्लम हो रहा था क्योंकि मुझे थोड़ा सर्दी हो गया है तो मेरी आवाज से आप सबको पता चल गया होगा कि थोड़ा मेरा तब्याट डाउन है मैं इसलिए आप सबसे ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ क्योंकि मैंने बहुत दिनों से लॉंग वीडियो पोस्ट नहीं किया था इसलिए मैं सोचा चलो आज मैं लॉंग वीडियो वोईस ओवर करके पोस्ट कर देता हूँ मेरे ओडियंस के साथ तो आयोप आप सबको भी येएग अच्छा लगा ँगा सारे केक की तरह याट मैंने के साइड में देख रहे होंगे गौल्डेन लाइनिंग किया हूं गौल्डेन डस्ट का यूश किया है मैंने उसमें अज़ोड़ा सा संफ़ला और ओल का Y gele किया है मैंने उनके बाद बरस से प्रिंटिंग कर दिया है मैंने साइड में बाकी आप सब समझ गई होंगे मैंने पूरा केक कैसे बनाया एंड ये केक पसंदाया तो like कर देना और मेरे चैनल पर नहीं हो तो subscribe कर लेना तो फाइनली गाइस डेक तो रेडी हो गया है देखो मैंने आज का डेकुरेशन ऐसा था यह किक का ओर्टर था और पर भी बनाया हूं बाकि आप सबको कैसा लगा जरूर बताना कमेंड में पसल आया तो लाइक कर देना